नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है shraminshala चैनल में। आज हम लेकर आए हैं आपके डाउट्स का सोल्यूशन जो आपने हमसे कमेंट सेक्शन में पूछे थे। आपने हमसे बहुत सारे सवाल पूछे हैं, आज हम कुछ कॉमन सवाल के ऊपर बात करने वाले हैं, तो वीडियो के साथ बने रहिए। और अगर इस वीडियो से रिलेटेड कहीं भी आपको डाउट होता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, उसके ऊपर हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बात करते हैं आपके सबसे पहले डाउट की, जो कि आपने पूछा है, अपना काम करना हो तो क्या चूज़ करें। ये जो क्वेश्चन है हमारे एक वेल्डर ट्रेड से रिलेटेड एक वीडियो है, उसके ऊपर ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि अगर आप वेल्डर ट्रेड से आईटीआई पास आउट हैं और अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो आप मुख्यमंत्री युवा स्वराज स्कीम की मदद से बेहद कम इंटरेस्ट के ऊपर लोन लेकर खुद का बिजनेस शुरू कर सकते हो। और इस स्कीम से रिलेटेड अगर आपको और डिटेल में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया गया है, वहाँ से आप इसके बारे में और डिटेल में जान सकते हो। बात करते हैं आपके नेक्स्ट डाउट के ऊपर, जो कि पूछा गया है कि रेलवे जॉब्स को आईटीआई टू ईयर कंप्लीट होना चाहिए या आईटीआई वन ईयर कंप्लीट हो जाएगा तो चलेगा सर। तो यहाँ पर मैं आपको क्लियर करना चाहूँगा कि रेलवे में किसी भी जॉब्स वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए आपका जो कोर्स है वो कंप्लीट होना चाहिए, बिल्कुल कंप्लीट होना चाहिए। और आपके पास पासिंग आउट सर्टिफिकेट भी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब भी आप रेलवे का फॉर्म अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपको फाइनल ईयर का जो पासिंग आउट सर्टिफिकेट जो होगा आपके पास, उसे अपलोड करना पड़ता है फॉर्म भरते समय, ठीक है। और जो बच्चे अपेयरिंग में होते हैं वो बच्चे अप्लाई नहीं कर सकते। मे भी आपको क्लियर हो गया होगा, रेलवे के किसी भी वैकेंसी में अप्लाई करने के लिए आपके पास पासिंग आउट सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। मे बी जो आपका डाउट है वो क्लियर हो गया होगा। अब दोस्तों बात करते हैं आपके नेक्स्ट डाउट के ऊपर, जो कि पूछा गया है, सर डिप्लोमा के बाद मैंने NDA का exam दे सकती हूँ क्या? तो मैं यहाँ पर आपको क्लियर करना चाहूँगा कि NDA में जाने के लिए जो आपकी एज होनी चाहिए वो साढ़े सोलह से लेके साढ़े उन्नीस साल तक होनी चाहिए, ठीक है। साथ में आपके पास ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट होना चाहिए, साथ में आपका क्वालिफिकेशन जो है ट्वेल्थ के अंदर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के साथ होना चाहिए। अगर ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर आपकी मैच कर रही है तो आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा टेक्निकल डिपार्टमेंट में जाने के लिए आपकी जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो बीई होनी चाहिए, यानी बैचलर इंजीनियरिंग होनी चाहिए, या फिर आपके पास बीटेक होना चाहिए। डिप्लोमा बेसिस पे आप डायरेक्ट NDA का exam नहीं दे सकते हो। यहाँ पर मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि अगर आप आर्मी के अंदर डिप्लोमा बेसिस पे जाना चाहते हैं तो उसके लिए एसएससी जेई का exam फॉर्म भरना होगा और उस exam को क्लियर करने के बाद ही आप आर्मी के अंदर डिप्लोमा बेसिस पे जा सकते हो। तो मे बी आपको सारी चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब बात करते हैं आपके नेक्स्ट डाउट के ऊपर, जो कि पूछा गया है, मैंने आईटीआई नहीं किया है, स्किल इंडिया से आईटीआई हो जाएगा क्या? मैं यहाँ पर आपका डाउट क्लियर करना चाहूँगा कि फिलहाल में स्किल इंडिया डिजिटल पोर्टल के ऊपर आईटीआई कोर्स से रिलेटेड कोर्स नहीं कराया जाता है। यहाँ पर जो कोर्सेज हैं वो आईटीआई के बाद के लिए हैं, यानी आईटीआई करने के बाद अगर आप अपने स्किल्स को अपग्रेड करना चाहते हैं उसके लिए यहाँ पर कुछ कोर्सेज दिए गए हैं। क्योंकि आईटीआई जो है आपका रेगुलर कोर्स है और रेगुलर कोर्स करने के लिए आपको ऑफलाइन जाना पड़ता है इंस्टीट्यूट के अंदर। मे बी जो आपका डाउट है वो क्लियर हो गया होगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको आपके सवालों का जवाब मिल गया है। अगर आपके मन में कोर्स या करियर से जुड़े और भी सवाल हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं और उनका सोल्यूशन पा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपने shraminshala यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस को लाइक करना मत भूलिएगा।